हेलो दोस्तों, मैं हनी चौधरी। मैं हूँ इस समय अपनी बी फार्म पर और साथ ही आप मेरे पीछे देख रहे हैं सारे मेरे हाइव लगे हुए हैं। और इस समय जो कंडीशन है वो हाइव की अभी सब आठ फ्रेम, सात फ्रेम में हमारी मधुमक्खियाँ हैं और कुछ हमारे बड़े सुपर भी लगे हुए हैं, पीछे भी हाइव है। ये मेरी बी फार्म है। यहाँ मेरे लगभग 200 प्लस बी हाइव लगे हुए हैं। तो साथियों, कुछ मेरे साथी पूछते हैं कि इस समय हमारा जब सितंबर का लास्ट वीक आने वाला है और अभी उसके बाद क्या होता है, अक्टूबर के लगभग जब पंद्रह अक्टूबर आता है, दस पंद्रह अक्टूबर, उसके बाद पोलन की कमी होना शुरू हो जाती है। तो उस कमी को दूर करने के लिए हमको आर्टि पोलन देना है, आर्टिफिशियल पोलन देना है। उसका जो फार्मूला है बनाने का वो आप लोगों को पता ही है, जिनको नहीं पता वो मेरे you WhatsApp channel पर जाके वहाँ से देख सकते हैं। तो इस समय अगर आप आठ सात फ्रेम में मधुमक्खियाँ रखेंगे और रिक्वीनिंग आपने कर दी है, नई क्वीन आपने कर ली है, तो उसके बाद आपको दिसंबर के फर्स्ट वीक तक या नवंबर के लास्ट वीक तक सुपर लग जाएंगे आसानी से। बस ये है कि आप इस चीज़ का प्रण करिए कि हमको कभी ब्रूड चैम्बर से हनी नहीं निकालना है। अगर आप ब्रूड चैम्बर से हनी निकालते हैं तो आप सुपर के साथ बी कीपिंग नहीं कर सकते। देखिए, सुपर के साथ मधुमक्खी पालन करने के लिए पेशेंस की आवश्यकता होती है। आपको थोड़ा धैर्य रखना होता है कि भी हमको जल्दी जल्दी हार्वेस्टिंग नहीं करनी है। अगर आप वही मानसिकता के साथ काम करेंगे भी नीचे से भी निकाल लिया, ऊपर से भी निकाल लिया, तो भाई ये मधुमक्खी पालन नहीं होता है। उसके लिए आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा। अगर आपके क्षेत्र के अंदर और भी कीपर हैं, अगर वो जल्दी जल्दी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं तो बोलिए ये मत सोचो कि हम भी जल्दी निकालें, उसने तो चार राउंड निकाल दिए, तेरा तो एक ही निकला है। भाई इस चीज़ को तो आपको भूलना पड़ेगा अगर आप साइंटिफिक बी कीपिंग करना चाहते हैं, क्योंकि ये जो तरीका है ना, ये बी कीपिंग में के अंदर आपने करके देख लिया, बिल्कुल भी सक्सेस नहीं है। उससे केवल हम मधुमक्खियों का नुकसान और क्वालिटी हनी की हम मेंटेन बिल्कुल कर नहीं पाते हैं। और साथियों, जो तरीके हैं सुपर लगाने के, मधुमक्खियों को मैनेज करने के, वो मैं आपको बताता ही रहता हूँ और मेरी जानकारी आपको काफ़ी अच्छी भी लगती हैं, मुझे आप सपोर्ट भी करते हैं। तो आप भी इसी तरीके का अपना सिस्टम बनाइए काम करने का। बॉक्स लिमिटेड रखिए, आपको बॉक्स मतलब जितना आपका हो सकता है कि आप कर सकते हो, पचास, सौ, डेढ़ सौ, उसी हिसाब से बॉक्स रखिए, क्योंकि अगर आप सही तरीके से भी काम करेंगे तो इसमें के अंदर बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
और मेहनत करने के लिए फिर ज़्यादा अगर बॉक्स होंगे तो आप सही तरीके से उनका मैनेजमेंट कर नहीं पाओगे तो फिर आपके सामने समस्या हो जाएगी। तो इसलिए आपको लिमिटेड बॉक्स रखने चाहिए और लिमिटेड बॉक्स रखोगे तो आपको काम करने में आसानी रहेगी। मैं भी ज़्यादा बॉक्स रखता नहीं हूँ, डेढ़ सौ या दो सौ बॉक्स में चलाता हूँ, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, खुद ही काम करना होता है। अगर हम लेबर पर छोड़ देंगे या किसी और बंदे को रख के खोजेंगे कि वो हमारे तरीके से काम कर ले, तो ऐसा हो नहीं पाता। हमने कोशिश करके देखी है, तो इसलिए जितना हम खुद कर सकें उस तरीके से हमको काम करना चाहिए, उतना काम अपना रखना चाहिए। और फिर फिर ये जो तरीके मैंने आपको बताया, क्योंकि ज़्यादा अगर हम संख्या में बॉक्स रखते हैं ना तो फिर मैनेजमेंट उनका सही हो ही नहीं पाता है। मैंने खूब कोशिश करके देखी है, लेकिन उसमें सफलता नहीं मिलती है। तो लिमिटेड बॉक्स रखो, अच्छी क्वालिटी का हनी निकालो। हनी के साथ साथ जो हमारे अदर प्रोडक्ट हैं, जैसे कि बी पोलन की भी अच्छी खासी मार्केट है, पोलन बी पोलिश की भी अच्छी खासी मार्केट है, वो भी निकाल सकते हो। और जब आप सुपर के साथ अगर हनी निकालेंगे तो सुपर वाले हनी की भी अच्छी खासी मार्केट है। आजकल तो सुपर चैम्बर के हनी को लोग नाम लेके भी मांगना शुरू कर दिया है। बहुत से पैकर्स ऐसे हैं, कुछ छोटी कंपनियां भी हैं ऐसी आई हैं जो सुपर वाला हनी ही लेना मतलब पसंद करती हैं। साथियों, ये तो मैंने सारी सुपर से संबंधित बातें बताई। अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। कुछ साथी बोलते हैं कि भी हमें माइग्रेशन करने में बड़ी प्रॉब्लम आती है, हम माइग्रेशन से बचना चाहते हैं कि माइग्रेशन हमको ना करना पड़े और हम एक जगह रख के मधुमक्खी पालन कर सकें। देखिए, मधुमक्खी पालन तो एक जगह रख के भी हो सकता है, लेकिन हमको अपने एरिए की, हमारे क्षेत्र की जो पूरे साल की जो एक कैलेंडर होता है, फ्लोरा कैलेंडर, वो हमको बनाना पड़ेगा कि भी मेरे यहाँ किस समय क्या फ्लोरा होता है और उस समय मेरे हाइव की कंडीशन क्या होती है, किस तरीके से ग्रोथ होती है, किस तरीके से मेरी मधुमक्खियाँ नीचे जाती हैं। उन चीज़ों को आपको पूरा ध्यान से डीपली उनमें जाना पड़ेगा और उसी हिसाब से आपको अपने बी हाइव का मैनेजमेंट बनाना पड़ेगा। और ये सारी चीज़ें देखिए, माइग्रेशन करना तो इसमें ज़रूरी होता है, क्योंकि बिना माइग्रेशन के हम सही तरीके से काम नहीं कर पाते जैसे हमें करना चाहिए। क्योंकि अगर आपके एरिया के अंदर सितंबर में या मान लो कि अगस्त में पोलन की अगर शॉर्टेज रहती है तो आपको बहुत दिक्कत आएगी मधुमक्खी पालन में, क्योंकि जो हम ये रिक्वीनिंग वगैरह करते हैं इनके लिए पोलन की बहुत आवश्यकता होती है इस समय। अगर पोलन नहीं मिलेगा तो कॉलोनियाँ हमारी उसके स्टेज तक नहीं जा पाएंगी जिस स्टेज तक हम पहुँचाना चाहते हैं, क्योंकि फिर सर्दियाँ भी आ जाती हैं। सर्दियों में ज़्यादा सर्दी की होने की वजह से भी मधुमक्खियाँ फिर हमारी कमज़ोर रहेंगी।
तो माइग्रेशन करना तो इसलिए ज़रूरी हो जाता है, लेकिन कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ माइग्रेशन के बिना भी काम चल सकता है। तो वहाँ के लिए आपको अपने बारह महीने का जो हमारा वहाँ का फ्लोरा कैलेंडर है उसको समझिए कि मेरे क्षेत्र में कौन सा किस समय फूल अवेलेबल होता है और मेरे हाइव की कंडीशन क्या होती है और उस समय मुझे किस तरीके से अपने हाइव को मैनेजमेंट करना है। तो ये आपको समझना पड़ेगा। कोई कुछ साथी पूछते हैं, क्योंकि देखिए मेरे यहाँ का जो, मेरे यहाँ के क्षेत्र का जो मतलब कैलेंडर मतलब फ्लोरा का सिस्टम है वो अलग है, दूसरे एरिया का अलग हो सकता है। तो वो आपको उसी तरीके से आपको समझना पड़ेगा कि मेरे एरिया में किस समय क्या कंडीशन है, मेरे एरिया में नेक्टर किस समय आता है, मेरे एरिया में मधुमक्खियाँ स्वार्मिंग किस समय करती हैं। तो ये चीज़ें आपको अपने एरिया वाइज समझनी पड़ेंगी, क्योंकि जो मैं चीज़ें बताता हूँ हो सकता है कि वो हर क्षेत्र में आप उनको फॉलो नहीं कर सकते। क्योंकि कई बार मेरे पास कमेंट आए मेरे साथियों के कि हमारे यहाँ तो ड्रोन ही नहीं है, हम क्वीन कैसे चेंज करें। तो हो सकता है कि उस एरिया में ड्रोन ना हो, उस समय वहाँ पोलन की शॉर्टेज रही हो इसलिए ड्रोन नहीं है, क्योंकि जब पोलन मिलेगा तो मधुमक्खियाँ ग्रोथ करेंगी, या और भी कोई बहुत से कारण हो सकते हैं कि वो सही तरीके से हम मधुमक्खियों का मैनेज नहीं कर पा रहे हों। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो अपने एरिया के हिसाब से आप अपनी मधुमक्खी को, अपने हाइव को मैनेज करना है। तो ये मैंने आपको सारी भी चीज़ें समझाई हैं, बताई हैं। आप धीरे धीरे करके इनको फॉलो करना शुरू करिए और फिर आप देखेंगे कि आपका मधुमक्खियों का व्यवहार और मधुमक्खियों की हनी उत्पादन की क्षमता, डिजीज आपके एपियरी में बिल्कुल कम हो जाएगी। तो आप इन चीज़ों को फॉलो करिए और आप अपना सपोर्ट प्यार इस तरीके से बनाए कर बना कर रखिए। मैं आपको और भी जानकारियाँ धीरे धीरे समय के अनुसार साझा करता रहूँगा। धन्यवाद।